Hello friends, welcome to Nik MechTech. अगर आप engineering mechanics में पास होना चाहते हो और ये सब्जेक्ट को अच्छी तरीके से पढ़ना चाहते हो, क्योंकि आपको पता होगा engineering mechanics में पहले कॉन्सेप्ट, उसके बेसिस पे हमको न्यूमेरिकल्स पूछे जाते हैं। तो मैं आपको engineering mechanics के पहले टॉपिक्स बता देता हूँ कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। देखिए यहाँ पर ये आपका btech का जो सिलेबस है दोस्तों, जैसे यहाँ पर फोर्स सिस्टम के बारे में दे रखा है, फिर है ना बीम एंड ट्रस के बारे में दे रखा है, centroid and moment of inertia. तो आप सभी को पता है इन सब में हम लोग क्या करते हैं, पहले कॉन्सेप्ट को समझते हैं और फिर इसके बेसिस पे हम लोग न्यूमेरिकल सॉल्व करते हैं। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आप किस तरीके से इस सब्जेक्ट को कंप्लीट कर सकते हो और आप इजीली पढ़कर पास भी हो सकते हो। तो मेरी बात ध्यान से सुनिए, अगर आप engineering mechanics में पास होना चाहते हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपना यूट्यूब खोलना है, ठीक है। यूट्यूब ओपन करते ही यहाँ पर आपको सर्च बार में देख पा रहे हो आप लोग, शायद देख पा रहे हो, सर्च बार में टाइप करना है Nik MechTech, Nik MechTech, ठीक है। Nik MechTech जैसे ही सर्च मारोगे आप लोग तो आपको ये चैनल दिख जाएगा, ठीक है। ये आपको पता है, ये इसी चैनल पर आप लोग ये वीडियो देख रहे हो अभी। तो जैसे ही आपको ये चैनल दिखेगा दोस्तों, तो आपको क्या करना है, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोग ये स्लाइड करना है इस तरीके से ना, इस तरीके से स्लाइड करते हैं तो प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आना। प्लेलिस्ट वाले सेक्शन में आपको पता है, देखो ये सारी प्लेलिस्ट आपको मिल जाएंगी। जैसे देखो इंजन, यहाँ पर आपको पाइथन की मिल जाएगी, theory of machine, machine design, जो आपके आगे आने वाले सब्जेक्ट थर्ड ईयर में सब्जेक्ट्स हैं, है ना, सारी प्लेलिस्ट आपको देखो मिल जाएगी। धीरे धीरे आप लोग नीचे स्क्रॉल करते जाओगे, जैसे ही स्क्रॉल करते जाओगे तो दोस्तों यहाँ पर देखो आपको प्लेलिस्ट मिलेगी engineering mechanics की। ये आपको मिल गई engineering mechanics की प्लेलिस्ट। इस पर जैसे आप लोग क्लिक करोगे तो देखो यहाँ पर आपको ये सिस्टम ऑफ फोर्सेस के बारे में, law of parallelogram forces, stress का कॉन्सेप्ट है ना, स्ट्रेन का कॉन्सेप्ट, टाइप्स ऑफ स्ट्रेस कितनी होती हैं, स्ट्रेन स्टेट डायग्राम क्या होता है, और इसमें तो वन डायमेंशन लोडिंग की हम न्यूमेरिकल किस तरीके से सॉल्व करते हैं वो, फिर स्ट्रेन रेजिलेंस, प्रूफ रेजिलेंस जो एग्जाम में पूछा ही जाता है, ठीक है। Assumption, theory of simple bending के एजम्पशंस क्या क्या थे, और दोस्तों डेरिवेशन, टॉर्सन इक्वेशन का डेरिवेशन बहुत ज़्यादा पूछा जाता है आपके एग्जाम में। ये मैंने सब कुछ अच्छी तरीके से बताया हुआ है, है ना। शियर फोर्स डायग्राम क्या होते हैं, ट्रसेस के बारे में, तो आप लोग यहाँ जाकर देख सकते हो। ये प्लेलिस्ट आप लोग ज़रूर देखना। इसके बाद मैं आपको और बताना चाहता हूँ, जैसे आप लोग इस चैनल पर आते हो तो आप होम पर जाना है ना। जैसे हम होम पर पहुँचेंगे तो इस चैनल पर मैंने एक और चैनल रिकमेंड किया है, नीचे देखो यहाँ पर आपको एक और चैनल दिख जाएगा Nik MechTech जेई नाम से। देखो दोस्तों Nik MechTech जेई नाम से जैसे ही आप लोग इस पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर देखो बिल्कुल स्टार्टिंग से वन बाई वन, जैसे lecture number one engineering mechanics का लेक्चर नंबर वन, Lecture number two, lecture number three, lecture number four, ठीक है। तो यहाँ पर मैं कैसे पढ़ाता हूँ कि पहले जैसे मैंने फ्रिक्शन का कॉन्सेप्ट बता दिया आपको, अब फ्रिक्शन के कॉन्सेप्ट में जिस तरीके से न्यूमेरिकल्स आते हैं वो मैंने एक वीडियो में आपको बता दिया। तो आप अगर पास होना चाहते हो तो इस चैनल पे भी जाइए, Nik MechTech जेई वाले चैनल पर, यहाँ पे engineering mechanics की कंप्लीट प्लेलिस्ट मैं अपलोड कर रहा हूँ डे बाई डेज, ठीक है। तो आप लोग यहाँ से देख सकते हो। आई होप आपको वीडियो अच्छी लगी हो। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है, पसंद आई है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करो।